तो आज हम लोग जाएंगे मार्केट और वहां से लियाएंगे पानी का टंकी क्यूंकि हमारे घर पे अभी आज तक पानी के टंकी नहीं लगी थी और हम लोगों को काफी दूर से पानी लाना पड़ता था तो फिर जाते हैं और कैसे लगाते हैं दिखाते हैं तो गाइस फाइनली टंकी हमारे घर पे आ चुकी है और इसको हम लोग चाट पे चड़ा भी चुके हैं तो इसका सेट अप देखिए कर रहा है मेरे छोटे भाई और यह हैं मेरे पडोसी अंकीत और यह रही परी और परी एक बर हाय कर दो देखिए परी यह भी बहुत करता है और निवसमी पाइप से पानी आएगा टंकी में टा तो पहले पाने को हतसे लाना पड़ता था बालटी में भरभर के और करीब कई सो लीटर पानी लोग लाते थे तो अपने लिए और गाय के लिए होता था मतलब पसरों के लिए पर आज से सारा मतलब सिस्टम यह पानी लाने वाला दूर हो जाएगा तो मेरा रहा ट्यूबेल संहुमं सकते हैं और वहां से लोग पानी कैसे बाल्टी बाल्टी लाते थे हैं। आब हमारे पास लग गया है देखिये वाई-पाई है यह वाली तो इसा पानी भर जाएगा और इसको यहां से बिल रीदिया गया है है यहां से यह दो गाईस मैंने बदाया था कि मेरे चाहते आज पानी की टंकी लगी है और जो घर दिख रहा है वहां से पानी लाए जाता है पानी बाल्ती बालती करके लाए जाता है लेकिन काफी दिनों के बाद मेरे घर वो मेरे च्छात पर देखिए पानी की टंकी लगी हुई है और अब पानी धोने की जंजट खतम हो गई और इसी पानी धोने के वज़े से एक बार मेरी मा का हाथ भी टूड़ गया था बाल्टी लेके आ रहे थी और पानी इसे भरी बाल्टी थी और गिर गई उसके बाद से इसका डिलेवरी भी निकाला गया है इसका देखिए रहा टोटी और यह टोटी मैं आपको बता दूँँ जो ड्रीप में लगा जाता है जो खेतों में सिचाई के लिए ड्रीप आती उसमें एक टोटी लगा जाती है ताकि जिससे इसे खोड़ने पर देखिए इसका प्र मेरी जो यह गईया है यहां लग गया है एक प्रोटी तो इस गईया को भी नहला दिया चाता है और मतलब इसका इतना प्रेसर है कि आसा आनी से दिखिए पानी वहां तक जा रहा है तो फ्रेंट्स आज इस ब्लॉग में इतना ही और फिर मिलते हैं आप सेगले ब्लॉग में तब तक के लिए बाए